हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। Jpsc एग्जाम को ध्यान में रखते हुए Jpsc स्पेशल सीरीज चलाई जा रही है ताकि आपका एग्जाम में कोई क्वेश्चन ना छूटे। तो चलिए हम लोग देखते हैं Jpsc स्पेशल फैक्ट। आज हम लोग यूनिट सेवन देखेंगे, जिसमें है झारखंड भूमि संबंधित कानून। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा तो ध्यान से ध्यान रखेंगे। तो जिसमें पहला हम लोग देखेंगे छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908, संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास, विल्किंसन रूल 1833, पेसा कानून उन्नीस सौ छियानवे। पहला हम लोग देखते हैं छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम की पृष्ठभूमि कैसे बनी। छोटा नागपुर क्षेत्र के अंतर्गत कोल्हान, उत्तरी दक्षिणी छोटा नागपुर एवं पलामू प्रमंडलीय क्षेत्र आते थे। इन क्षेत्रों में मुंडा, हो, उरांव, बिरहोर, असुर, चेरो जैसी जनजातीय की बहुलता थी। सभी जनजातियों के पास एक परंपरागत शासन व्यवस्था थी, जिसे आर्थिक, सामाजिक, न्यायिक एवं प्रशासनिक फैसले लिए जाते थे। नेक्स्ट है, प्राचीन सभी जनजातियां इस क्षेत्र में आकर जंगलों की सफाई की तथा खेती के लायक बनाया। सदानों के द्वारा विकसित की गई खेती जमीन को कोड़कर मुंडा द्वारा विकसित की गई खेती को खुटकुत्ती एवं उरांव द्वारा विकसित की गई जमीन को भुयरी कहते थे। प्रत्येक गांव स्वावलंबी होते थे तथा मिलजुल कर कर रहे थे। नेक्स्ट है, पारंपरिक शासन व्यवस्था के अंतर्गत हो और मुंडा जनजाति व्यवस्था की मुंडा मानकी पत्ती के नाम से जानी जाती थी, जबकि उरांव में इसकी व्यवस्था को परहा पंचायत का नाम देते हुए महतो और दीवानी व्यवस्था प्रचलित थी। मुंडा एवं उरांव का ग्राम प्रमुख हातू मुंडा या महतो कहलाता था, जबकि कई गांवों को मिलाकर गठित परहा पंचायत अधिकारी मुंडा समाज में मानकी तथा उरांव समाज में दीवान कहलाता था। नेक्स्ट है, इन अधिकारियों द्वारा कभी भी शासन व्यवस्था संचालन हेतु टैक्स कर वसूली नहीं होती थी। इनके कार्यों के बदले इन्हें ग्रामीण भूमि दी जाती थी। नेक्स्ट है, मुंडा समाज में भूमि का सामूहिक अस्तित्व होता था, उसे खुटकट्टी प्रणाली कहा जाता था। इसका संचालन खूट गांव में मुंडा और पन्हा में मानकी करता था। नेक्स्ट है, नागवंशी काल में कर व्यवस्था वसूली में मानकी परिवर्तन देखा गया, विशेषकर दुर्जन साल को जहांगीर के द्वारा बनाए जाने पर। इस घटना के बाद नागवंशी राजा जहांगीरदार के माध्यम से सीमित करों की वसूली आरंभ किए थे, परंतु भूमि के अधिकार में कोई बदलाव नहीं हुआ था। नेक्स्ट है, सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में बक्सर युद्ध के बाद अंग्रेजों ने मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय से इलाहाबाद संधि सत्रह सौ पैंसठ के द्वारा बंगाल, बिहार, उड़ीसा के दीवानी अधिकार प्राप्त किए। क्योंकि झारखंड में भी इसी प्रदेश का हिस्सा था, अतः अंग्रेजों को भी इस क्षेत्र के दीवानी प्रथा अधिकार प्राप्त हो गए। नेक्स्ट है, सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने बंगाल, बिहार, उड़ीसा के क्षेत्रों पर एक नया भूमि बंदोबस्त किया, जिसे अस्थायी तथा जमींदारी बंदोबस्त कहा गया। इस बंदोबस्त के जरिए इस क्षेत्र की समस्त भूमि का स्वामी जमींदारों को मान लिया गया। वे कभी वह किसी भी व्यक्ति को जमीन छीन सकते थे और दूसरे व्यक्ति की नीलामी कर सकते थे।
परिणामतः उत्तर भारतीय, जिसमें बिहार, उड़ीसा, बंगाल के लोग बड़े पैमाने पर झारखंड के जमीनों को नीलामी पद्धति से प्राप्त किए करने लगे। इस प्रकार आदिवासियों द्वारा विकसित की गई भूमि को, जिसे खुटकट्टी, भुयरी, कोरकर कहते थे, वह गैर आदिवासी के पास अस्थायी रूप से हस्तांतरित हो गई। आदिवासी भूमिहीन श्रमिक बन गए। नेक्स्ट है, अंग्रेजी शासनकाल में प्रशासनिक कानूनों में भी फेरबदल किए गए। झारखंड विजय के बाद अंग्रेजों ने अलग अलग क्षेत्रों में थाना प्रणाली, क्लस्टर प्रणाली, कोर्ट प्रणाली को लागू किया, जिस कारण आदिवासियों की निर्णय देने की परंपरागत पंचायती संस्थाओं में दम तोड़ दी। अर्थात वे स्वयं से पंचायतों से प्राप्त नहीं कर सकते थे, न ही सरकारी कानूनों एवं अदालती प्रणाली जो बेहद खर्चीली थी उसे वहन कर मुकदमा जीत सकने कर हासिल कर सकते थे। नेक्स्ट है, अंग्रेजी शासन के दौरान सर्वप्रथम अठारह सौ अठहत्तर में जंगल कानून निर्मित किए हुए आदिवासी जंगलों में अपना परंपरागत अधिकार समझते थे। जंगल के संप्रदायों को अपनी संपत्ति मानते हुए उसका संरक्षण और उपभोग करते थे। एक पर एक ल, एक कई प्रकार के वन कानूनों को आने से आदिवासियों के जंगल उत्पादन की कर प्रणाली के दायरे में आ गए और लकड़ी के जलावन के संग्रह पर भी टैक्स देने को मजबूर होना पड़ा। नेक्स्ट अर्थात झारखंड पर अंग्रेजों के बढ़ते दबाव ने पहले भूमि छीनी, फिर परंपरागत पंचायती व्यवस्था को समाप्त किया, जंगल उत्पादों के उपभोग से वंचित कर दिया, अंततः उससे धर्म, संस्कृति, खान पान को संकट में डाल दिया। कई मौके पर अंग्रेजों ने हरिया जैसे पेय पदार्थ भी पर भी टैक्स वसूला। नेक्स्ट इसी दौरान ईसाई मिशनरियों द्वारा आदिवासियों के मजबूरी का फायदा उठाते हुए बड़े पैमाने पर उसका ईसाई धर्म धर्मांतर अंग्रेजी कानूनी संरक्षण के दायरे में संपन्न होने लगा, जिसके आदिवासियों की संरचना संस्कृति में संकट में पड़ गई। नेक्स्ट देखते हैं, उपरोक्त स्थिति में आदिवासियों ने अपना सर्वस्व छीनते देख अंग्रेजी व्यवस्था, जिसके अंतर्गत जमींदार, साहूकार, वकील, प्रशासनिक अधिकारी, मारवाड़ी आदि लोग आते थे और जिसे आदिवासी दिकू दिक कहकर संबोधित करते थे, उनके विरुद्ध अधिकार हथियार उठा लिया, जिसकी संपूर्ण विरोध दिकू और अंग्रेजी व्यवस्था के खिलाफ रही। विद्रोह के अनवरत पचास, साठ, सत्तर वर्षों तक श्रृंखला चली, जिससे अंग्रेज अधिकारी थक कर अंततः प्रशासनिक व्यवस्था एवं जमीनी अधिकारों में परिवर्तन करने लिए बाध्य हो गए। परिणामतः कोल्हान क्षेत्र में विल्किंसन रूल्स के द्वारा मुंडा मानकी व्यवस्था की पुनर्स्थापना हुई। छोटा नागपुर क्षेत्र में छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम, संथाल परगना में संथाल काश्तकारी अधिनियम लागू कर आदिवासी हितों की रक्षा का प्रयास किया गया। नेक्स्ट देखते हैं, झारखंड पर अंग्रेजी कानून का बढ़ता प्रभाव। सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद संधि द्वारा मुगल बादशाह शाह आलम ने झारखंड की दीवानी अधिकार अंग्रेजी को मिला। सत्रह सौ सड़सठ घाटशिला अर्थात कोल्हान के राजा जगन्नाथ ढाल को हटाकर नींबू ढाल का राजा बनाया तथा पचपन सौ रुपये वार्षिक लगान तय किया। नेक्स्ट है, सत्रह सौ इकहत्तर जैकब कैमर ने जय कृष्ण राय की जगह गोपाल राय को राजा बनाया और उनसे बारह हजार रुपये वार्षिक लगान तय किया। नेक्स्ट है, सत्रह सौ बहत्तर जैकब कैमर ने रामगढ़, पलामू, छोटा नागपुर खास को मिलाकर रामगढ़ जिला बनाया। नेक्स्ट है, सत्रह सौ नवासी लॉर्ड कॉर्नवालिस ने छोटा नागपुर राजा को प्रेजेंट फुटिंग जमींदारों से ऊँचे कर हेतु संबोधन कहा। नेक्स्ट है सत्रह सौ तिरानवे झारखंड में जमींदारी बंदोबस्त कानून लागू किया गया। अठारह सौ नौ अठारह सौ नौ में रामगढ़ मजिस्ट्रेट के अधीन थाना प्रणाली लागू की गई। अठारह सौ सोलह रामगढ़ क्लस्टर को कलकत्ता बोर्ड ऑफ़ रेवेन्यू के अधीन किया गया। नेक्स्ट है अठारह सौ चौबीस अंग्रेज़ों ने हरिया पर पतचुई नामक कर लगाया। अठारह सौ अठहत्तर जंगल कानून लागू किए गए। अठारह सौ पचासी बंगाल टेनेंसी एक्ट पारित किया गया, पास किया गया। नेक्स्ट है अंग्रेज़ी व्यवस्था के खिलाफ होने वाले विद्रोह, चुहार विद्रोह सत्रह सौ उनहत्तर से अठारह सौ पाँच, मानभूम बाढ़भूम पंचे पंचे क्षेत्र से छत्तीस वर्षों तक विद्रोह चलता रहा। चेरो विद्रोह सत्रह सौ सत्तर से अठारह सौ अठारह, पलामू में लगभग पचास वर्षों तक अलग अलग नेतृत्व का विद्रोह हुआ। घटवाल विद्रोह सत्रह सौ बहत्तर से तिहत्तर, रामगढ़ क्षेत्र में मुकुंद सिंह के नेतृत्व में यह विद्रोह हुआ। तमार विद्रोह सत्रह सौ बिरासी से अठारह सौ सात, यह विद्रोह रामगढ़, तमार, सोनाहारू, नवागढ़ क्षेत्र में छह चरणों में हुआ। नेक्स्ट है भूमि बीज विद्रोह अठारह सौ बत्तीस, गंगा नारायण सिंह के नेतृत्व में सिंहभूम और मानभूम क्षेत्र में हुआ। कोल विद्रोह अठारह सौ इकतीस से बत्तीस, बुद्धू भगत के नेतृत्व में छोटा नागपुर, खास पलामू, सिंहभूम, मानभूम में यह विद्रोह हुआ। नेक्स्ट है मुंडा विद्रोह सत्रह सौ तिरानवे से अठारह सौ बत्तीस, बुड्ढी राहे, सिल्ली, तमार क्षेत्रों में पाँच चरणों में हुआ। उलगुलान विद्रोह अठारह सौ पंचानवे से उन्नीस सौ बिरसा मुंडा के नेतृत्व में रांची खूंटी क्षेत्र में हुआ। नेक्स्ट देखते हैं लगातार विद्रोह के उपरांत अंग्रेज़ों द्वारा अंग्रेज़ों द्वारा भूमि सुधार कानून के प्रयास। अठारह सौ बासठ में अंग्रेज़ी सरकार ने मझियस भूमि को चिन्हित करने के लिए बाबू राखल दास हलधर के नेतृत्व में भूयरी ज़मीन को सर्वे कराया गया। यह अठारह सौ उनहत्तर में पूर्ण हुआ। अंग्रेज़ी सरकार द्वारा अनुसूचित जनजाति के भूमि को संरक्षित करने हेतु यह प्रथम प्रभावशाली कदम था। नेक्स्ट है अठारह सौ उनहत्तर यह अंग्रेज़ी सरकार ने छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट पारित किया, जिसके तहत इस कमिश्नर के द्वारा भूयरी भूमि के सर्वे के सेटलमेंट कराया गया, परंतु इसमें राजहंस टैंस अर्थात संधान रहित खुटकट्टी भूमि पर सर्वे का कार्य नहीं कराया गया। अठारह सौ उनसठ उनहत्तर इसी वर्ष कुछ शहरों में म्यूनिसिपैलिटी की स्थापना की गई, जिसे नोटिफाई एरिया कमेटी का नाम दिया गया। नेक्स्ट है अठारह सौ छिहत्तर इस वर्ष छोटा नागपुर में इक्वन वर्ड स्टेट एक्ट पारित हुआ, जिसके तहत गवर्नर जनरल की अनुमति के कमिश्नर मालगुजारी नहीं देने वाले जमींदार की जमींदारी जब्त करा सकता था। छोटा नागपुर में उस समय कुल पैंतीस इक्वन स्टेट थे। नेक्स्ट है अठारह सौ उनासी अंग्रेज़ी सरकार ने भू सुधार प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हुए Chota Nagpur land and tenancy procedure act पारित किया गया। इसका उद्देश्य 1809 में टेनेंसी एक्ट शामिल नहीं हुई ज़मीन के अधिकारों की रक्षा करनी थी, परंतु इस कानून के ज़रिए भी आदिवासियों की ज़मीन पूर्व के पूर्व की भांति बिकता रहा। नेक्स्ट है अठारह सौ इक्यासी इस वर्ष प्रशासनिक एक्ट पारित किया गया। इसके तहत लोहरदगा ज़िले में विधि स्थापित की गई। बाद में म्यूनिसिपैलिटी का गठन किया गया तथा रियायतों की ज़मीन की बिक्री पर लगा रोक समाप्त कर दिया गया।
नेक्स्ट अठारह सौ अठासी, आदिम जनजातियों को एक निश्चित मात्रा पर पंचबई घरेलू शराब बनाने का अधिकार दिया गया। नेक्स्ट अठारह सौ संतानवे, अंग्रेजी सरकार ने अठारह सौ संतानवे में बंगाल रेंट सेटलमेंट एक्ट पारित किया, जिसकी धारा एट झारखंड में भी लागू की गई। यह कानून अठारह सौ अठासी में पारित बंगाल टेनेंसी एक्ट की परिवर्तित रूप था, जिसके यह प्रावधान था कि अगर कोई काश्तकार विगत बारह वर्षों में जमीन जोत एवं निर्धारित लगान अदा कर रहा है तो उसे जमींदार जमीन के बेदखल नहीं करेंगे। नेक्स्ट है 1902 बिरसा मुंडा के विद्रोह के बाद छोटा नागपुर में पहला सर्वे सेटलमेंट आरंभ किया गया। इसे मौजावार सर्वे के तहत खेवट और खतियान का निर्माण होता था। नेक्स्ट है उन्नीस सौ तीन छोटा नागपुर सर्वे सेटलमेंट के प्राप्त जानकारी के आधार पर छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ तीन बनाया गया, जिसमें रैयतों के लिए नई व्यवस्था की गई थी। इस अधिनियम को पुनः 1903 तथा 1905 में संशोधित करने के बाद 1908 में छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम के नाम से पारित किया गया। 1903 में संशोधन जोते के नए सिरे पर से पैमाइश के संबंधित था, जबकि 1905 के तहत काश्तकार, कोटीदार कर और रैयत की परिभाषा तय की गई थी। नेक्स्ट टॉपिक हम लोग देखते हैं छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी। सीएनटी एक्ट लागू होने की तिथि 11 नवंबर 1908। सीएनटी एक्ट से कुल अध्याय 19 है। सीएनटी एक्ट में कुल धारा दो सौ इकहत्तर है। सीएनटी एक्ट के जन्मदाता एच हॉफमैन है। सीएनटी एक्ट में शामिल भूमि मुंडारी, कुटकुटी, भूयर, कोहर है। सीएनटी एक्ट का उद्देश्य आदिवासी भूमि को अवैध कब्जा रोकना। सीएनटी एक्ट का सर्वे पर कुल खर्च 16 लाख रुपए है। सीएनटी एक्ट प्रभावित प्रमंडल चार है, पलामू, कोल्हान, उत्तरी और दक्षिणी छोटा नागपुर। नेक्स्ट सीएनटी एक्ट प्रभावित जिलों की संख्या अठारह है। सीएनटी से पूर्व प्रथम वर्ष सर्वे का नाम ट्रेवर्स सर्वे है। सीएनटी से पूर्व द्वितीय वर्ष सर्वे का नाम कंस्टल सर्वे है। सीएनटी एक्ट में शामिल प्रमुख अधिकारी doctor Dominiel for Hoffman, captain Craig, captain T G T R Alford, colonel E Dalton, Kimson Duley, major Humphrey, commissioner Lake settlement officer Lister Road on Stephen Rakhaldas आदि। नेक्स्ट है सीएनटी एक्ट अब तक कुल कितना संशोधन हुआ है? छब्बीस। सीएनटी एक्ट की नौवीं अनुसूची में शामिल धारा छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस, अड़तालीस का क, इकहत्तर का क, ख, दो सौ चालीस, दो सौ इकतालीस, दो सौ बयालीस। नेक्स्ट है सीएनटी एक्ट के अधीन ली जाने वाली परियोजना क्षेत्र उद्योग और खनन दो हज़ार सोलह के संशोधन के तहत आधारभूत संरचना, रेल, कॉलेज, ट्रांसमिशन लाइन के लिए भूमि अधिग्रहण होगी, परंतु मान्यता नहीं मिली। सीएनटी एक्ट के एकमात्र बाहर प्रमंडल संथाल परगना। सीएनटी एक्ट के प्रेरक पर विद्रोह बिरसा मुंडा विद्रोह उलगुलान। नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम का अध्यायवार विभाजन। अध्याय एक में धारा एक से तीन है, विषय है प्रारंभिक नाम, प्रसार और परिभाषा। दो में अध्याय दो में चार धारा चार से आठ है काश्तकारों का वर्ग। अध्याय तीन में नौ से पंद्रह धारा है भूधारक। चार में सोलह से छत्तीस धारा है अवधि भोगी रैयत। नेक्स्ट है अध्याय पाँच में सैंतीस धारा है खुटकुत्ती अधिकार प्राप्त रैयत। अध्याय छः में अड़तीस से बयालीस अनुद्योगी रैयत। अध्याय सात में तैंतालीस धारा है, अध्याय चार और छः से छूट प्राप्त भूमिया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं अध्याय आठ चौवालीस से इक्यावन तक है जोतों के भूगृतों का पट्टा और अपहरण। नौ में अध्याय में है इक्यावन क से बावन से लेकर तिरसठ लगान के साधारण उपबंध। नौ के क में तिरसठ क के ख में है धारा बंजर भूमि बंदोबस्त। अध्याय दस में चौंसठ से पचहत्तर भूस्वामी काश्तकार के लिए प्रकीर्ण उपबंध का कोरकर। अध्याय ग्यारह में छिहत्तर से उनासी है रूढ़ी और संविदा। अध्याय बारह में अस्सी से सौ अधिकार अभिलेख और लगानों का निर्धारण। अध्याय तेरह में एक सौ एक से एक सौ सत्रह भूमि संबंधी शर्तें उसका रूपांतरण अभिलेख। अध्याय चौदह एक सौ अठारह से एक सौ छब्बीस भूस्वामियों का विशेषाधिकार वाले भूमि का अभिलेख। नेक्स्ट है अध्याय पंद्रह एक सौ सत्ताईस से एक सौ चौंतीस अधिकार अभिलेख खुटखुटी अधिकार वाले रैयत ग्राम भूमिया अभिधार्य के अन्य वर्गों की बाध्यता है। अध्याय सोलह एक सौ पैंतीस से दो सौ उनतीस उपायुक्त द्वारा संज्ञान विषयों का न्यायिक प्रक्रिया। अध्याय सोलह का क दो सौ उनतीस का धारा है बिहार और उड़ीसा लोक मांग वसूली अधिनियम उन्नीस सौ चौदह के अधीन लगानों की वसूली की संक्षिप्त प्रक्रिया। अध्याय सत्रह दो सौ तीस से दो सौ अड़तीस परिसीमा विषय है। अध्याय अठारह दो सौ उनचालीस से दो सौ छप्पन मुंडारी खुटखुटैरों के जुड़े विशेष उपबंध। अध्याय उन्नीस दो सौ संतावन से दो सौ इकहत्तर अनुपूरक उपबंध है। नेक्स्ट टॉपिक हम लोग देखते हैं छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ आठ का समग्र अध्ययन। इसमें अध्याय एक देखते हैं संक्षिप्त नाम तथा प्रसार। धारा एक में संक्षिप्त नाम प्रसार है मुख्य प्रावधान। इस धारा के अनुसार कानून संक्षिप्त नाम छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ आठ है जो ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ आठ से लागू है। इसका विस्तार उत्तरी और दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल में है। चूँकि वर्तमान में इन दोनों प्रमंडलों को विघटित कर दो नए प्रमंडल पलामू कोल्हान बने हैं, अतः इन पर सभी कानून का विस्तार है। इसमें बिहार उड़ीसा म्यूनिसिपल एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस सौ बाईस के अंतर्गत आने वाले नगर पालिका क्षेत्र, नगर निगम क्षेत्र, छावनी क्षेत्र, अनुसूचित क्षेत्र भी शामिल होते हैं। नेक्स्ट है निरसन। इस धारा के अनुसार सीएनटी एक्ट लागू होने के साथ ही अनुसूची क में शामिल अधिनियमों, अधिसूची और अनुसूची ख में शामिल अधिनियमों का सूचना जो धनबाद जिले के सिंहभूम जिले के पटमदा, ईचागढ़ और चांडिल थानाओं में लागू है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं अनुसूची क के कानून छोटा नागपुर भूस्वामी अभिधारी प्रक्रिया अधिनियम अठारह सौ उनासी, छोटा नागपुर संसारीकरण अधिनियम अठारह सौ संतानवे, छोटा नागपुर अधिकृत संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तीन, छोटा नागपुर अधिकृत संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पाँच, बंगाल लगान परिनिर्धारण अधिनियम अठारह सौ नवासी।
बंगाल लगान अधिनियम अठारह सौ उनसठ, बंगाल लगान अधिनियम अठारह सौ बासठ, बंगाल लगान अपील अधिनियम अठारह सौ सड़सठ है। नेक्स्ट हम लोग परिभाषाएँ देखिए। इस धारा में सी एन टी एक्ट के प्रयुक्त होने वाले प्रमुख शब्दों को परिभाषित किया गया है, जिसमें कृषि वर्ष किसी स्थानीय क्षेत्र में कृषि कार्य के लिए जो वर्ष प्रचलित हो वही मान होगा। यहाँ एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक समय कृषि वर्ष माना जाएगा। कृषि वर्ष का निर्धारण सरकार कर सकती है। भुगत बंधक ऐसा रैयत जो उधार का कर्ज लिया हो उसे सभी प्रकार के लाभ से कर्ज लौटाने पर वंचित रखा जाएगा। बोर्ड बिहार राजस्व बोर्ड है। सर्टिफिकेट अधिकारी बिहार उड़ीसा लोक मांग वसूली अधिनियम उन्नीस सौ चौदह के धारा दो के अंतर्गत शामिल अधिकारी। सिविल जज, सिविल जेल सिविल जेल तथा सरकार द्वारा कैदियों के रखने की जगह। आयुक्त, न्यायिक आयुक्त, छोटा नागपुर के आयुक्त तथा न्यायिक आयुक्त, उप कलेक्टर, सहायक कलेक्टर और अवर उप कलेक्टर, उपायुक्त, राजस्व अधिकारी और उप कलेक्टर जिसे उपायुक्त के कार्य हेतु अधिकृत किया गया हो। नेक्स्ट है वृद्धि, किसी रैयत के द्वारा अपने जोत खेत व जमीन को वृद्धि करना। संपदा उपायुक्त द्वारा स्थानांतरित राजस्व मुक्त और राजस्व प्रदानी भूमि, सरकारी खास महल एवं राजस्व मुक्त भूमि। नेक्स्ट है वन उपज, वनों से प्राप्त होने वाले वन उत्पाद। जोत रैयत द्वारा धारती भूमि या भूमिखंड, कोरकर या भूमिखंड जिससे मुख्यतः धान की खेती के लिए कोरकर चौरस बनाया गया हो। भूस्वामी जिसके अधीन रैयत और काश्तकार भूमि प्राप्त करता हो, लगान चुकाता हो। जंगल संपत्ति, जंगल से प्राप्त वन उत्पाद एवं खड़ी फसल। मुंडारी खुडी कटकारी काश्तकारी, मुंडारी खुटकटारी दर का हित भुगतान करना, लगान एवं भुगतान। स्थायी भूधृति, अस्थायी भूधारक का हित, स्थावर शर्त, लगान के अलावे अन्य शर्त विहित राज्य सरकार द्वारा नियम को लागू करना। नेक्स्ट देखते हैं स्वार्थधारी व्यक्ति का न्यास के रूप में अपने फायदे के लिए अधिकृत होना, रजिस्ट्रीकृत दस्तावेजों का पंजीयन, लगान रैयत के द्वारा भूस्वामी को भूमि के उपयोग के बदले दिया जाने वाला धन, भूग्राह अभूमित रैयत को कोई नर वापिस नहीं, नर वारिस नहीं होने पर भूमि का भूस्वामी को वापस हो जाए। राजस्व पदाधिकारी राज्य सरकार जिसे राजस्व की वसूली के लिए अधिकृत करे। काश्तकार वह रैयत जो किसी व्यक्ति के अधीन भूमि धारण करता हो, लगान का भुगतान उसी को करता हो। भूधृति भूधारक का हित, लेकिन मुंडारी खेत खूट कटारी काश्तकारी नहीं। ग्राम वह स्थानीय क्षेत्र जिसे किसी नियम के अधीन सर्वेक्षण कर अधिकार अभिलेख तैयार कर लिया गया हो। ग्रामीण मुखिया किसी ग्राम का मुखिया चाहे वह मानकी या प्रधान का माझी के नाम से जाना जाता हो। अस्थायी बंदोबस्त सत्रह सौ अंठानवे में बंगाल, बिहार और उड़ीसा के संबंध में किया गया अस्थायी बंदोबस्त। नेक्स्ट है अध्याय दो, काश्तकारों के वर्ग। काश्तकारों के वर्ग में इस अधिनियम के अंतर्गत काश्तकारों के चार प्रकार के सरकार निर्धारित किए गए हैं। भूधारक और उप भूधारक भूधारक भूस्वामी को ही भूधारक, उसके वंशजों को भूधारक कहा गया है। रैयत रैयत तीन प्रकार, मुख्यतः तीन प्रकार के अधिभोगी रैयत अपनी भूमि का अधिभोग का अधिकार है। अनाधिभूत रैयत यह अपनी भूमि के अधिभोग उपयोग का अधिकार न हो। खुटकट्टी रैयत यह भू रैयत कि जिसे खुटकारी अधिकार प्राप्त हो। दर रैयत ऐसे काश्तकार जो रैयत के अधीन हो, निर्धारित लगान चुकाता हो। मुंडारी खुटकारीदार जो मुंडाओं के द्वारा जंगल को साफ करके कृषि योग्य भूमि बनाया गया हो। भूधारक का अर्थ होता है, भूधारक का अर्थ वह व्यक्ति जिससे अपनी और दूसरे की भूमि खेती कार्य हेतु धारण किया गया हो। नेक्स्ट है रैयत का अर्थ वह व्यक्ति जिसने खेती करने और करवाने के लिए भूमि लिया है। खुटखुटी अधिकार रैयत का अर्थ है खुटखुटी अधिकार युक्त रैयत का अर्थ वह व्यक्ति जिससे मुंडाओं के खुट परंपरा भूमि के अधिपयोग का अधिकार ग्रहण किया हो। नेक्स्ट है मुंडारी खुटकटारीदार का अर्थ, मुंडारी खुटकटारीदार का अर्थ है वह मुंडारी जिसे खुटकारीदार भूमि के जोत का अधिकार अर्जित किया हो। नेक्स्ट है अध्याय तीन भूधारक। भूधारक लगान वृद्धि के लिए कबदाई नहीं होगा। यदि किसी भूधारक के लगान में बंदोबस्त के समय परिवर्तन न किया गया हो, उसे लगान में बढ़ोतरी नहीं की जाएगी। भूधारक या ग्राम मुखिया के लगान वृद्धि, भू ग्राम मुखिया या भूधारक के लगान में वृद्धि उपायुक्त के आदेशानुसार किया जाएगा। कतिपय भूहारों का लगान वृद्धि के लिए दायी नहीं हो। ऐसा कोई भूइहर जिसकी भूमि छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम अठारह सौ उनहत्तर के अनुसार रजिस्टर में दाखिल हो, लगान वृद्धि का दायी नहीं होगा। नेक्स्ट है भूधृतियों का कतिपय अल्टरेशन रजिस्ट्रीकरण। जब किसी भूधृति और किसी भाग का अंतकरण, हस्तांतरण, उत्तराधिकार, विरासत, विक्रय, दान और विनिमय द्वारा किया जाए तो अंतरित क्रेता के नाम भूस्वामी के कार्यालय में रजिस्ट्रीकृत किया जाएगा। नेक्स्ट है भूधृति के अंतरण का रजिस्ट्रेशन करण अनुज्ञात करने से भूस्वामी के द्वारा इनकार करने पर प्रक्रिया। यदि कोई भूगृहित धारा ग्यारह की पालन नहीं करे तो अंतर्हित उसके उत्तराधिकारों को अधिकार है कि उपायुक्त के पास आवेदन दे तथा जांच उपरांत उपायुक्त नियमानुकूल आदेश पारित करे तथा अंतरण स्वतः रजिस्ट्री समझा जाएगा। भूधृति का विभाजन और लगान का वितरण। किसी भूधृति और इसके भाग का विभाजन हो तो लगान का भी अनुपातिक विभाजन किया जाएगा। नेक्स्ट है पुनर्ग्राही भूधृति के पुनर्ग्रहण पर विकलांगों का इनकम राइज का वितरीकरण। कोई जमीन का पुनर्ग्रहण योग होगा हो तो पुनर्ग्रहण तिथि को पुनर्ग्रहित हो जाएगी, लेकिन इसके अपवाद है किसी छावनी के लिए सरकार भूमि अधिग्रहण करे जहां निवास गृह, निवासशाला, अन्य अस्थायी भवन निर्मित किया गया हो, जिस पर अस्थायी उद्यान, बागान, हौज, नहर, पूजा स्थल, शमशान और कब्रिस्तान स्थापित किया गया हो। सरकार के कार्यक्रम हेतु अधिग्रहण भूमि है वह भूमि जिस पर खदान निर्मित किया गया हो। नेक्स्ट है भूस्वामी के अधिकारों का व्यक्ति व्यक्ति व्यावृत्ति धारा ग्यारह के बारह के अंतर्गत भूमि का अंतरण पर्याप्त नहीं होगा, उसका दाखिल खारिज हुए आवश्यक है। अध्याय चार देखें, अभिभोगी रैयत, विद्यमान अधिभोगी कार का बना रहना। अगर कोई रैयत लगातार बारह वर्षों तक खेती किया रहा तो इसका अभिभोग अधिकार बना रहेगा। बंदोबस्त रैयत की परिभाषा, ऐसा रैयत जिसने इस नियम को लागू करने के बाद पुनः बाद में बारह वर्ष लगातार भूमि धारित्व किया हो, बंदोबस्त रैयत माना जाएगा। साथ ही जब कोई व्यक्ति रैयत के रूप में भूमि धारण करता है तो वह रैयत की अवधि के तीन वर्ष बाद ग्राम का बंदोबस्त रैयत समझा जाएगा। नेक्स्ट है, यदि कोई रैयत धारा चौहत्तर के अधीन वाद केस के ज़रिए भूमि पर कब्जा वापस लेता है तो ज़मीन के तीन वर्ष के अधीन समय तक ज़मीन का मालिक नहीं रहने के बावजूद वहाँ बंदोबस्त रैयत माना जाएगा। नेक्स्ट है, कतिपय दशाओं में भूमिहारों और मुंडारी खुट्टेदारों का बंदोबस्त रैयत होना। इसके संदर्भ में दो प्रावधान है। पहला, यदि किसी ग्राम में मैया द्वारा बरखेला के रूप में ज्ञात भूमि के अलावा कोई भूमि जो छोटा नागपुर टेरेंस एक्ट अठारह सौ उनहत्तर के तहत तैयार किए गए रजिस्ट्रेशन में शामिल हो तो वहाँ किसी भूइयर परिवार से सदस्य लगातार बारह वर्षों तक भूमि धारण करते आए हो तो उसे बंदोबस्त तैयार माना जाएगा। नेक्स्ट है, किसी ग्राम की ऐसी भूमि जो मुंडारी खुट्टेदारी काश्तकारी का भाग नहीं हो, फिर भी इस अधिनियम और पहले किसी अधिनियम के तहत मुंडारी खुट्टेदारी के रूप में दर्ज हो तो ऐसे ग्राम को मुंडारी खुट्टेदारी काश्तकारी परिवार के सभी पुरुष सदस्य जो गाँव में लगातार बारह वर्ष के भूमि धारण किए बंदोबस्त रैयत माने जाएँगे। नेक्स्ट है, बंदोबस्त रैयत का अधिभोगाधिकार। वह व्यक्ति जो धारा सत्रह से अठारह के अंतर्गत किसी ग्राम का बंदोबस्त रैयत हो तो उसे रैयत के रूप में अधिभोगाधिकार सुरक्षित होगा। नेक्स्ट है, भूस्वामी द्वारा अधिभोगाधिकार का अर्जन का प्रभाव किसी अधिभोग जोत का भूस्वामित्व रैयत के संपूर्ण हित अंतर्गत में अंतरण में अधिभोगाधिकार के अर्जन का प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट है, भूमि के उपयोग के संबंध में अधिभोगी रैयत का अधिकार। किसी रैयत को किसी भूमि का अधिभोग अधिकार हो तो वह भूमि का उपयोग स्थानीय रूढ़ि और प्रथा पर बिना प्रथा पर बिना प्रथा का ध्यान दिए कृषि कार्य कर सकता है। शर्त है कि भूमि के मूल्य में कमी नहीं, कम नहीं हो तो खेती के लिए अनुपयुक्त नहीं हो। इसके अलावा रैयत अपनी भूमि का प्रयोग ईंट और खप्परों के निर्माण हेतु, पेयजल, मत्स्य पालन, सिंचाई हेतु बाँध, आहार निर्माण, व्यापार और कुटीर उद्योग के संचालन में किया जा में भी कर सकता है। नेक्स्ट है, यदि कोई रैयत अपनी जोत के लगान का भुगतान करता है तो इस प्रकार के जोत पर किसी भी प्रयोजन के लिए निर्मित किए गए तालाब के उत्पादों में नौ से बीस, नौ बटा बीस हिस्सा भूस्वामी का एवं ग्यारह बटा बीस हिस्सा रैयत का होगा। नेक्स्ट है, इक्कीस का पहला, वृक्षों के अधिभोगी रैयत का अधिकार। जब किसी रैयत की किसी भूमि का अधिभोगी अधिकार प्राप्त हो तो वह लगान का भुगतान नगद किया हो, वह भूमि पर वृक्ष व बाँस लगा सकता है और काट सकता है। दूसरा, वृक्ष के फल, फूल, लाख और कुशकारी उगा सकता है, कुशबरी उगा सकता है, प्रयोग कर सकता है। यदि इस भूमि पर लगान का भुगतान धारा इकसठ के अनुसार किया जा रहा हो तो इसमें उपस्थित काष्ठ लकड़ी पर भूस्वामी एवं रैयत का बराबर हिस्सा होगा। नेक्स्ट है, इसी प्रकार ऐसी भूमि पर उगने वाले वृक्ष उत्पाद जैसे फल, फूल आदि में भूस्वामी का हिस्सा नौ बटा बीस, रैयत का हिस्सा ग्यारह बटा बीस होगा। अधिभोगी रैयत का निर्दिष्ट आधारों पर सिवाय बेदखली के संरक्षण अधिभोगी रैयत के भूस्वामी द्वारा जोत के बेदखल नहीं किया जाएगा यदि रैयत ने भूमि का उपयोग धारा इक्कीस और इक्कीस का के अंतर्गत किया गया हो। नेक्स्ट है तेईस, मृत्यु हो जाने पर अधिभोगीकारी का अधिकारी का न्यायगत होता होना। यदि कोई अधिभोक्तारी रैयत बिना वासियत वसीयत के निर्धारण किए गए मृत्यु हो जाती है तो उत्तराधिकारी को अधिभोगाधिकार उसी तरह प्राप्त होगा जिस रीत से अन्य संपत्ति प्राप्त होगी। नेक्स्ट है तेईस का क, अधिभोग जोतों को कतिपय अतकरणों का रजिस्ट्रीकरण। यदि कोई अधिभोग विक्रय, दान, वसीयत और विनिमय द्वारा स्थानांतरित किया जाए तो उसे रजिस्ट्रीकृत कराना होगा। नेक्स्ट है लगान भुगतान के लिए अधिभोगिक रैयत की बाध्यता। अधिभोगी रैयत समय से निर्धारित लगान का भुगतान करेगा। सिंहभूम जिले के सरायकेला और खरसावां अनुमंडल में यदि कोई रैयत फलों का बगीचा लगाए तो किसी जमीन का प्रयोग खलिहान और गड्ढा निर्माण के रूप में करता हो, इस पर कोई लगान का भुगतान नहीं करेगा। नेक्स्ट है चौबीस का का विभाजन द्वारा जोत का खंड और उसका लगान का वितरण। यदि जोत का विभाजन हो या लगान का विभाजन होगा। नेक्स्ट है अधिभोगी रैयत का लगान उचित और सामयिक है या उपधारणा। किसी अधिभोगी रैयत द्वारा निर्माण निर्धारित लगान का भुगतान उचित और सामयिक माना जाएगा यदि उसे प्रतिकूल नहीं ठहराया जाता। नेक्स्ट है इस अधिनियम के प्रारंभ में पूर्व वर्धित लगान की पुष्टि। यदि किसी अधिभोगी रैयत की भूमि का लगान छोटा नागपुर भूस्वामी काश्तकारी प्रक्रिया अधिनियम अठारह सौ नवासी में द्वारा बढ़ा दिया गया हो तो बढ़ा हुआ से रहने दिया जाएगा। नेक्स्ट है सत्ताईसवें रीतियाँ जिसमें अधिभोगी रैयत का लगान बढ़ाया जाएगा। सामान्यतः उपायुक्त के आदेशानुसार लगान की वृद्धि की जा रही है। स्मरण है कि धारा बारह के अधीन राजस्व अधिकारी पारित आदेश का भी लगान बढ़ाया जाता है। नेक्स्ट है वृद्धि के लिए उपायुक्त के पास दिए जाने वाले आवेदन पत्र का अंतर्वस्तु उपायुक्त को दिए जाने वाले आवेदन के भूमि के संपूर्ण विवरणी के साथ आवेदन दिया जाएगा। नेक्स्ट है ऐसे आवेदन पत्रों के प्राप्त पर प्रक्रिया। आवेदन पत्र प्राप्त होते ही इसकी सूचना रैयत को दी जाएगी। भूमि की माप और अन्य प्रक्रिया पूर्ण की जाएगी। नेक्स्ट धारा तीस देखिए अनुक्रमिक वृद्धि निर्देशित करने की शक्ति। यदि उपायुक्त को लगे प्रवर्तक के कठिनाई उत्पन्न होती है तो धीरे धीरे वृद्धि अनुक्रमिक होगी। इकतीस में है जिस क्षेत्र के बारे में पूर्व से लगान दिया जाता हो उस क्षेत्र में अतिरिक्त पारित भूमि का आवेदन उपायुक्त को दिया जाएगा। नेक्स्ट है धारा बत्तीस ऐसे आवेदनों की प्राप्ति प्रक्रिया धारा उनतीस के अनुसार पारित होगा। व्याप्ति धारा इकतीस से बत्तीस के अंतर्गत भूस्वामी द्वारा लगान की वसूली की जाएगी। तैंतीस क में लगान की कमी, लगान की कमी का अधिकार उपायुक्त को सुरक्षित रहेगा।
चौंतीस में लगान में कमी के लिए उपायुक्त के पास आवेदन। लगान कम करने के लिए अधिभोगी रैयत के उपायुक्त के पास भूमि एवं लगान की पूर्ण विवरणी के साथ आवेदन देना होगा। नेक्स्ट है, ऐसे आवेदन पत्र की प्रक्रिया पर प्राप्ति पर प्रक्रिया। आवेदन प्राप्त होने पर भूस्वामी की सूचना दी जाएगी, नियमानुसार अग्रगत कार्रवाई की जाएगी। नेक्स्ट है, जहाँ अधिकार अभिलेख न हो वहाँ लगान में और भी वृद्धि और कमी का वर्जन है। अधिभोगी रैयत का लगान में वृद्धि या कमी उपायुक्त के आदेश से किया जा सकता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं अध्याय फाइव, खुटखुटी अधिकार का प्राप्त रैयत। खुटखुटी अधिकार से प्राप्त रैयत है। इस अधिनियम के अधिभोगी रैयत संबंधी उपबंध उन रैयतों पर लागू होगी जिन्हें खुटखुटी अधिकार प्राप्त हो, लेकिन यदि रैयत द्वारा इस अधिनियम के आरंभ में बीस वर्षों के अधिक पूर्व भूमि की काश्तकारी सृजित की गई हो तो भूमि का लगान वृद्धि नहीं होगा। नेक्स्ट है, अगर इस भूमि पर लगान वृद्धि हेतु कोई आदेश पारित किया गया हो तो वह लगान में वृद्धि उस गाँव के अन्य अधिभोगी रैयत पर निर्धारित लगान से अधिक नहीं होगी। नेक्स्ट है, अनाधिभोगी रैयत। अनाधिभोगी रैयत के प्रारंभिक लगान और पट्टा। किसी स्थानीय रूढ़ि प्रथा के अंतर्गत अनाधिभोगी रैयत जब अधिभोग का शामिल हो तो लगान के भुगतान का दायी होगा, उसे भूस्वामी के बीच जो भी करार पाया जाएगा उस पट्टे का हकदार होगा। धारा उनचालीस, इस धारा के अनुसार अनधिभोगी रैयत को अपनी जोत के लगान उसी प्रकार देना होगा जिस प्रकार अधिभोगी रैयत देते हैं। धारा चालीस, अनाधिभोगी रैयत के लगान में वृद्धि। लगान की वृद्धि रजिस्टर करार और धारा बयालीस के अधीन करार के सिवाय नहीं बढ़ाया जा सकता। नेक्स्ट है, अनाधिभोगी रैयत के बेदखली, इसके अंतर्गत निम्न शर्तें हैं। तीसरे कृषि वर्ष के आरंभ होने के बाद नब्बे दिनों के अंदर पिछले दो वर्षों का लगान का भुगतान रैयत न करे, उसे बेदखल किया जा सकता है। नेक्स्ट है, जोत के भूमि का कोई रैयत इस प्रकार उपयोग करे जो भूमि का मूल्य घट जाए तो खेती करने के लायक न रहो तो बेदखल किया जा सकता है। रैयत अपने और भूस्वामी के बीच हुए संविदा के किसी नियम का उल्लंघन किया हो। नेक्स्ट है, रैयत के भूस्वामी के बीच रजिस्ट्री पट्टा का अवधि समाप्त हो गई, रैयत ने निर्धारित लगान का भुगतान करने से इनकार कर दिया हो। नेक्स्ट है, यदि रैयत उचित और निर्धारण लगान का भुगतान करने से इनकार करता है तो भूस्वामी की रैयत को जमीन से बेदखल करने हेतु उपायुक्त कार्यालय में आवेदन देना होगा, जिस पर उपायुक्त अंतिम निर्णय होंगे। अध्याय सात, अध्याय अध्याय चार एवं छः से छूट प्राप्त की भूमि। भूस्वामी के विशेषाधिकार युक्त भूमि और अन्य भूमियों के अध्याय चार और छः के प्रावधान से छूट है। इस प्रकार की भूमि पर न तो अधिभोगाधिकार अर्जित किया जा सकता है, न ही अनधिभोगी रैयत से जुड़े प्रावधान लागू होंगे। अर्थात इस प्रकार के भूमि लगान मुक्त भूमि होगी। जैसे अधिनियम की धारा 188 के अंतर्गत भूस्वामी को दी गई विशेषाधिकार युक्त भूमि जिसे अभिधारी ने एक वर्ष से अधिक तक एक वर्ष से एक वर्ष से अधिक अवधि के लिए या एक वर्ष से कम समय के लिए लिखित या मौखिक पट्टे द्वारा प्राप्त किया हो।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सरकार या किसी स्थानीय प्राधिकरण, प्राधिकार या रेलवे कंपनी के लिए अर्जित की गई भूमि, किसी छावनी के भीतर सरकार की भूमि, ऐसी भूमि जिसका उपयोग किसी विधि संबंध अधिकारी प्राधिकारी द्वारा सड़क पर बाँध, नहर और जलाशय कार्य के लिए अधिकृत किया गया हो। अध्याय आठ जोतों और भूधृतियों के पट्टे का अंतरण, रैयत का पट्टे का अधिकार होना। प्रत्येक रैयत अपने भूस्वामी के पट्टा प्राप्त करने का अधिकारी होगा। पट्टे के सभी बातें जैसे भूमि का क्षेत्रफल, वार्षिक लगान, भुगतान के किस्तें और अन्य शर्तें उल्लेखित होगी। धारा पैंतालीस, भूस्वामी के प्रतिलेख पंचबंध के हकदार होना। जब कोई भूस्वामी किसी काश्तकार का कोई पट्टा देगा तो भूस्वामी पट्टा के शर्तों के अनुरूप एक प्रतिलेख पाने का अधिकार होगा। नेक्स्ट है रैयत द्वारा अपने अधिकारों के अंतर्गत प्रतिबंध। रैयत अपनी जोत और अपने किसी भी भाग को बंधक के विक्रय, दान, एग्रीमेंट अथवा स्थानांतरित नहीं कर सकते, लेकिन बाद में कुछ अपवाद है, जैसे यदि अधिभोगी रैयत अनुसूचित जाति एसटी के सदस्य हो, उपायुक्त के अनुसूची में अपने जोतों के किसी भी भाग में विक्रय, दान और अंतर्गत कर सकता है, बशर्ते कि खरीदार रैयत उनकी उसी थाना का स्थानीय निवासी हो, अनुसूचित जाति का सदस्य हो। नेक्स्ट है, यदि अधिभोगी रैयत अनुसूचित जाति या पिछड़े वर्ग का सदस्य हो तो उपायुक्त के अनुसूची के किसी अपनी जोत और उसके भाग के विक्रय, विनिमय, दास, दान, वसीयत या पट्टे द्वारा किसी व्यक्ति को दे सकता है, बशर्ते खरीदार व्यक्ति अनुसूचित जाति या पिछड़े वर्ग का सदस्य हो, सभी जिले का निवासी हो। यदि कोई अधिभोगी रैयत और अपनी जोत अपने किसी भाग के अंतर्गत बिक्री, वसीयत, दान को द्वारा किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी, राष्ट्रीयकृत बैंक और केंद्र सरकार अथवा राज्य सरकार का कोई उपक्रम करना जानता हो, कर सकता है। यदि कोई भोगी रैयत सामान्य जाति का सदस्य हो तो वह किसी को अपनी भूमि का बिक्री कर सकता है। अधिभोगी रैयत अपनी जोत या अपनी किसी भाग का पाँच वर्ष से अधिक अवधि के लिए विक्रय, दान, संविदा, कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकता है। नेक्स्ट है, यदि अधिभोगी रैयत अपनी जोत उसी किसी भाग को चाहे जो सात वर्ष से कम अवधि के लिए भूगत बंधक कर सकता है। अगर कोई अधिभोगी रैयत चाहे तो बिहार उड़ीसा सहकारी समिति अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के अधीन राष्ट्रीयकृत कंपनी को पंद्रह वर्षों के लिए भूमि भूमि बंधक कर सकता है। अगर किसी जोत या उसके भाग के संबंध का ऐसा वाद केस कोर्ट में लंबित हो जिसमें एक पक्ष अनुसूचित जाति का सदस्य हो, दूसरा पक्ष गैर अनुसूचित जाति का सदस्य हो, तो इस मामले में उपायुक्त को तीसरा पक्षकार आवश्यक होगा। धारा छियालीस तीन के क। अगर कोई रैयत से रैयत निजी समय अवधि के लिए किसी व्यक्ति के जमीन अंतरित किया गया हो, समय अवधि का समाप्त हो जाने से तीन वर्षों के भीतर रैयत का आवेदन पर उपायुक्त रैयत को जमीन वापस दिलाएगा। धारा छियालीस चार। नेक्स्ट है, अगर कोई जोत धारक रैयत उपायुक्त के पास इस बाबत आवेदन दे तो उसके बावजूद आवेदन दे तो उस भूमि के अंतर्गत मामले में उचित प्रक्रिया का पालन नहीं किया गया। उपायुक्त ऐसे आरोपों की जाँच करेगा, परंतु यह आवेदन उपायुक्त तभी स्वीकार करेगा जब जोतधारक ने अपनी भूमि के अंतर्गत तारीख से 22 वर्ष तक के समय अवधि में भीतर आवेदन प्रस्तुत किया हो। ऐसे मामले में डीसी स्वतः भी संज्ञान ले सकता है। धारा छियालीस चार क। नेक्स्ट, अगर उपायुक्त जाँच के पश्चात यह पाया पाता है कि किसी जोतधारक ने भूमि अंतर्गत में आवश्यक नियम का उल्लंघन नहीं हुआ, फिर जोतधारक ने आवेदन प्रस्तुत किया है तो उपायुक्त आवेदन को रद्द करेगा तथा आवेदनकर्ता के मामले में होने वाले खर्च का भुगतान करने का आदेश देगा। धारा छियालीस चार के ख। यदि जाँच के बाद उपायुक्त यह पाता है कि खरीदार के पक्ष में नियम का उल्लंघन करते हुए भूमि का अंतरंग अपने पक्ष कराया है तो वह जमीन खरीदार पक्ष अंतरिक्षी के वापस लेकर विक्रयकर्ता अंतरंग से उसकी जमीन पर दखल वापस दिलाएगा। नेक्स्ट है, परंतु यदि खरीदार अंतरिक्ष पक्ष ने जोत भूमि पर भवन और संरचना का कार्य निर्मित कर लिया हो तो विक्रयकर्ता उसके मूल्य का भुगतान नहीं करना चाहता हो तो उपायुक्त खरीदार पक्ष का यह आदेश देगा, वह दो वर्षों के भीतर अपनी निर्मित संरचना को हटा ले। नेक्स्ट है, परंतु यदि उपायुक्त को यह जानकारी प्राप्त हो जाए तो खरीदार पक्ष ने जोत पक्ष भाग पर संरचना का निर्माण छोटा नागपुर अभिवृद्धि अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर में आरंभ से पहले कर लिया गया हो, उस स्थिति में नियम का उल्लंघन होने के बावजूद भूमि का अंतरण को विधि की मान्यता दे देगा। ऐसी स्थिति में खरीदार पक्ष समतुल्य मूल्य का भूमि निकट के कैसे वैकल्पिक जोत या भाग के उपलब्ध करा दे, उपायुक्त द्वारा निर्धारित की गई राशि का भुगतान कर दे। सामान्य तौर पर इसे कंपेंसेशन कहा जाएगा, धारा छियालीस चार ग के अंतर्गत। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं न्यायालय आदेश के जरिए रैयत अधिकार के विक्रय का प्रतिबंध। किसी न्यायालय के द्वारा किसी रैयत को उसके जोत के उसी किसी भाग में विक्रय के लिए कोई आदेश डिक्री डिक्री न पारित किया जाएगा, परंतु अन्य निम्न परिस्थितियों में न्यायालय द्वारा रैयत की जोत का विक्रय का आदेश दिया जा सकता है। जोत के संबंध में बकाया लगान की वसूली के लिए, किसी बैंक ऋण की उधार रकम की वसूली के लिए, बिहार उड़ीसा लोकमान वसूली अधिनियम द्वारा उपबंधित प्रक्रिया के अधीन, परंतु उपर्युक्त परिस्थिति में किसी जमीन का विक्रय हो रहा हो और अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति की जमीन के अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति का कोई सदस्य खरीद सकता हो। नेक्स्ट देखते हैं भूहारी भूधृति के अंतर्गत प्रतिबंध। किसी भूहारी कुटुंब का कोई भी सदस्य छोटा नागपुर भूधृति अधिनियम अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी के अंतर्गत किसी भूहारी भूधृति का उसके भाग का अंतरण कर सकता है। यह अंतरण ठीक उसी प्रकार होता है जैसे धारा छियालीस में वर्णित है। राज्य सरकार चाहे जो भूहारी कुटुंब के किसी व्यक्ति को उसके भूधृति का विक्रय, दान, विनिमय द्वारा अंतरित करने में संदर्भ में नियम बना सकती है। नेक्स्ट है, कतिपय प्रयोजनों के लिए अधिभोग जोत या भुयारी का भूधृति का अंतरण। धारा छियालीस से सैंतालीस अड़तालीस के अंतर्गत कोई भी भूहारी खुद का सदस्य अपने जोत या भूधृति का स्थानांतरण कर सकता है।
जिसमें पहला, किसी उद्योगों की स्थापना फिर उससे जुड़े कार्य के पथ निर्माण हेतु राज्य सरकार से भूमि का अधिसूचित करे। दूसरा, किसी खनन कार्य के हेतु इससे जुड़ी कोई परियोजना हेतु उसे जुड़े पथ निर्माण हेतु भूमि का अधिसूचित किया जाए। नेक्स्ट है, कतिपय प्रयोजनों के लिए भूस्वामी द्वारा भूधाती जोत अर्जन, जिसमें धारा छियालीस सैंतालीस के अंतर्गत उपायुक्त किसी जोत के भूस्वामी के द्वारा आवेदन करने पर भूजी भूमि के अर्जन करने का आदेश दे सकता है, जैसे खैराती, धार्मिक, शैक्षणिक कार्य हेतु राज्य सरकार द्वारा खनन कार्य हेतु। नेक्स्ट, यदि जोत के किसी भाग पर मंदिर, मस्जिद, पूजा स्थल, पवित्र उपवन, कब्र या शमशान हो तो उपायुक्त भूमि के अर्जन को प्राधिकृत नहीं करेगा। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसका पीडीएफ आप टेलीग्राम पे ले सकते हैं, वहाँ पर प्रोवाइड करवाया जाएगा। वीडियो को एक दो बार सुन लें ताकि आपका रिवीजन हो जाए, एग्जाम में यहाँ से कोई क्वेश्चन आए तो ना छूटे। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से क्वेश्चन आएगा। तो आज के लिए इतना है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.